अच्छा भाई, आज की जो क्लास है आप लोगों की, जो टेन डेज सेशन हम लोगों का चल रहा था, उसका एक तरीके से सेशन टू है। तो आज का जो हमारा मेन फोकस होगा that will be last class में हम लोगों ने जो सेशन वन था उसमें हम लोगों ने बेसिक्स ऑफ फाइल्स आप लोगों की स्टार्ट हो गई थी, जिसमें हमने एक तरीके से कंसेक्यूटिव लाइंस वाला कॉन्सेप्ट को हमने रिकॉल किया था। आज की जो क्लास है उसमें हम लोगों ने करना क्या है, it's more of a extraction based class, extraction and file based class. ये दोनों चीज़ें कंबाइंड है, एक्सट्रैक्शन एंड फाइल बेस्ड, सही है। और इसमें एक और चीज़ हम सीखेंगे आज की क्लास में, that is efficient coding. तो ये एक आ, एक तरीके से ना अलग से उसने ना, मैं आपको ज़रा अगर सिलेबस दिखाऊं तो ये रिसेंट ना एक चीज़ हम लोगों के मतलब 9618 के अंदर ऐड हुई है। ज़रा सिलेबस तुम लोगों को दिखा दूँ, that is efficient coding होती है हमारी। What is efficient coding, तो मैं वैसे तो बात कर चुका हूँ क्लासेस के अंदर डिटेल में बहुत दफ़ा मैं, लेकिन तुम लोगों को सिलेबस में दिखा दूँ कि एफिशिएंट कोडिंग के नाम से आपके पास उन्होंने एक चीज़ ऐड की हुई है। Let me have a look at it. Okay, 2024 2025 वाला सिलेबस निकालते हैं और इधर सर्च करते हैं हम efficient. Let's see if I'm able to find it. ये देखो, स्ट्रक्चर्ड प्रोग्रामिंग के अंदर एक अलग से उन्होंने चीज़ आपको बताई है, राइट, एफिशिएंट सूडोकोड्स। अब ये एफिशिएंट सूडोकोड्स क्या होते हैं, इनके बारे में रफली मैं तुम लोगों को एक दफ़ा ताकि रिकॉल करवा देता हूँ। देखो, इमेजिन करो तुम्हारे पास एक एरे है 15 एलिमेंट्स का, ठीक है। अब या एक फाइल है तुम्हारे पास, इमेजिन करते हैं एक फाइल है हमारे पास, हम एक फाइल है मेरे पास 100 लाइंस की, और उसमें मैं कोई चीज़ ढूंढ रहा हूँ, और वो जो चीज़ मैं ढूंढ रहा हूँ वो लाइन नंबर 25 पे मौजूद है। तो अब एफिशिएंट कोड क्या होगा कि आप जैसी लाइन नंबर 25 पे पहुंचो, अब आपको इससे आगे रीड करने की जरूरत नहीं है। That's basically the the concept of efficient coding. मतलब आपके फालतू में लूप्स ज़ाया ना हो, मतलब जो चीज़ आपको मिल चुकी है इसमें आप अपना फ्लैग ऑपोजिट करके आप उसको बाहर निकाल दो। अब फॉर एग्जाम्पल अगर यही डाटा मेरा असेंडिंग ऑर्डर में सेट हुआ हुआ है और मैं नंबर को ढूंढना चाह रहा हूँ फिफ्टी फोर, सही है, मैं फिफ्टी फोर नंबर को ढूंढना चाह रहा हूँ फाइल के अंदर, और असेंडिंग ऑर्डर में चीज़ें सेट हुई हुई हैं। अब मैं करता गया करता गया, फिफ्टी फोर पहला नंबर आया ten, fifty four is less than ten, अभी मतलब इसके आगे हो सकता है, there is a possibility कि फिफ्टी फोर जो है वो टेन से आगे हो। हम प्लस करते गए, फिर नया नंबर आया मेरे पास एक twenty three, twenty three still less than fifty four, मतलब अभी भी पॉसिबिलिटी है कि उससे आगे हो। फिर एक दफ़ा आगे भाई forty four, forty four is less than fifty four, मतलब इसका है कि अभी भी हो सकता है कि फिफ्टी फोर आगे हो क्योंकि असेंडिंग ऑर्डर में हुआ है। अब एकदम से मेरे पास नंबर आ गया सिक्सटी फाइव, तो अब मेरे पास कंडीशन फॉल्स हो गई, मतलब ऑफ कोर्स अब सिक्सटी फाइव के बाद फिफ्टी फोर का आना is like impossible. ऐसे ही है, यस या नो? क्या सिक्सटी फाइव के बाद फिफ्टी फोर आ सकता है अगर असेंडिंग ऑर्डर में हुआ हुआ है? यस और नो, चैट में बताओ।
अगर असेंडिंग ऑर्डर में मेरे पास सारी चीज़ें सेट हुई हुई हैं, या एरे सॉर्ट हुआ हुआ है या फाइल सॉर्ट हुई हुई है, और मैं 54 को ढूंढ रहा हूँ, लेकिन जो नंबर मैं ढूंढ रहा था वो 54 है और अभी फ़िलहाल जो मेरे पास नंबर आया that is 60, तो अब तो ये मेरे पास कोई पॉसिबिलिटी बची ही नहीं है, राइट। मेरे पास ऐसी कोई पॉसिबिलिटी बची नहीं कि मैं उससे आगे नहीं जा सकता। चलो, तो ये सब चीज़ें हैं एफिशिएंट कोडिंग के अंदर आप इस्तेमाल करते हो। आज का जो सवाल दिखाऊंगा ना, तो उसमें मैं ये चीज़ तुम लोगों को फिर से हाईलाइट करवाऊंगा कि एफिशिएंट कोडिंग के मुताबिक फिर डिफरेंटली सोचना पड़ता है आपको, थोड़ा सा ना अलग से सोचना पड़ता है। सोचना किस तरीके से कि भाई जैसे ये कंडीशन पूरी हो जाए मैं लूप से बाहर निकल जाऊं। और ऑफ कोर्स जब भी एफिशिएंट कोडिंग का बोलेगा you are not suppose to use for loops, ये नहीं कि फॉर लूप्स इस्तेमाल ही नहीं कर सकते, अगर ज़रूरत हो उस उसके साथ रह के भी आपका एफिशिएंट लूप्स हो रहे हैं तो परफेक्ट है, कोई मसले की बात नहीं है, ये मत कॉन्सेप्ट बना लेना। लेकिन कहने का मकसद क्या है, यूजुअली ऐसे ही होता है कि इसमें फ्लैग लूपिंग का कॉन्सेप्ट होता है आपका, या तो कंडीशन बेस्ड लूपिंग हो रही होती है, जैसी कंडीशन मीट हो जाती है लूप से बाहर। जैसे फॉर एग्जांपल हम बानो बाजी को ढूंढ रहे हैं, बानो बाजी मिल गई, अब आगे ढूंढने की तलाश करने की जरूरत नहीं है आपको, आगे बढ़ने की ज़रूरत नहीं है, आप बस बानो बाजी को जहाँ पे भी मिली है बाहर निकल जाओ लूप से। अच्छा, क्या अगर एफिशिएंट नहीं लिखोगे मार्क्स कटेंगे? बिल्कुल मार्क्स कटेंगे। एफिशिएंट कोडिंग का एक मार्क होता है, एक मार्क होता है, लेकिन यूजुअली प्रेफर्ड यही है कि उसको ज़ाया मत करो तो बेहतर है। लेकिन अगर एफिशिएंट की लॉजिक नहीं बन पा रही है तो नॉर्मल कोड भी लिख लिया करो ताकि मार्क्स मिले। सही है। अभी देखना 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 अली हैदर, अभी देखना, हर चीज़ को देखना बिल्कुल, जब वो बोले जब ही एफिशिएंट के बारे में सोचना है। अभी देखना, अभी देखना, तुम लोग परेशान मत हो। चलो ये चीज़ मैंने तुम लोगों को दिखा दी। Let's go back to the session. आज का जो सेशन है, कल के सेशन में हम लोगों ने फाइल्स और कंसेक्यूटिव लाइंस वाला कॉन्सेप्ट किया था, जिसमें तीन लाइनों पे हम लोगों के पास अलग अलग चीज़ें मौजूद थी, kind of record in a file. उसके बाद हम लोगों ने आज जो चीज़ करनी है that is extraction and files. तो ये दो कॉन्सेप्ट्स विद एफिशिएंट कोडिंग वो करेंगे। अच्छा, ये सवाल है हमारा मई जून 2023 Paper 2 1, सही है। तो क्वेश्चन नंबर 8 है, मैं तुम लोगों को टाइम दूंगा सॉल्व करने के लिए, और जो रिकॉर्डिंग देख रहे हैं वो भी इसको टाइम लेंगे और पॉज कर लेंगे, क्योंकि मैं रिकॉर्डिंग को पॉज कर दूंगा, तो आप लोग इसको पॉज करके फिर अटेम्प्ट करोगे, ठीक है जी। Okay, so question number 8 solve करने जा रहे हैं। अभी तक मैं आप लोगों को कहाँ तक आपने पढ़ना है पहले देख लो, सिर्फ पहला पेज पढ़ना है पार्ट ए तक, सही है। पार्ट ए तक पढ़ के अपने पास सब अपनी इन्फॉर्मेशन को जल्दी से पढ़ें, तुम लोगों को टाइम दे रहा हूँ मैं, और अंडरस्टैंडिंग बनाएं। इस सवाल को सॉल्व करना स्टार्ट करना है। पार्ट ई आप लोगों ने सॉल्व करना है, और पार्ट ई के लिए पूरी हर एक चीज़ को रीड करो। मैं कुछ भी रीड नहीं कर रहा हूँ, मैं जब तुम लोग मेरा टाइम जब तुम लोगों का टाइम ओवर हो जाएगा फिर मैं इसको रीड करूँगा, समझूंगा, तुम लोगों को समझाऊंगा कि एक पर्टिकुलर क्वेश्चन को किस तरीके से समझना है, किस तरीके से सॉल्व करना है, हर एक चीज़ हम लोग इसको देखेंगे। और ऑफ कोर्स देखो, ये वाला सवाल मैं पहले भी बता चुका हूँ कि ये वाला सवाल मैं पहली दफ़ा कर रहा हूँ खुद से भी, लाइक मैंने भी पहली दफ़ा लाइक अभी तक नहीं किया है, ठीक है। तो तुम लोगों के साथ ही करूँगा इसको सॉल्व। तो सही हुआ तो देख लेंगे, गलत हुआ तो इम्प्रूव करेंगे, इस तरीके से सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि मैं सही करूँ।
चलो शुरू हो जाओ तुम लोग, क्वेश्चन नंबर एट सॉल्व करना है। और अ, जिसके पास जो रिकॉर्डिंग्स देख रहे हैं वो अपना पेपर ओपन कर लें। वैसे मैंने ग्रुप पे तो भेज दी है, व्हाट्सएप ग्रुप पे। जो जो ग्रुप पे नहीं है वो क्या कर सकते हैं, इसको पेपर को ओपन कर लें। Summer 2023 9618 May June, paper two variant one है ये। क्वेश्चन नंबर एट अटेम्प्ट करने जा रहे हैं, तो पहले खुद अटेम्प्ट करना फिर इसकी सोल्यूशन देखना। चलो शुरू हो जाओ भाई। तो I am gonna give you some time around part A करने के लिए ना। पार्ट ए मुझे तुम लोगों ने खुद पार्ट ए करके देना है। अभी यहाँ पे उन्होंने कुछ एफिशिएंट के बारे में नहीं बोला है, पार्ट बी में वो एफिशिएंट के बारे में बोलते हैं, वो भी मैं दिखा देता हूँ। मैं इसको रीड करूँगा तो मैं तुम लोगों को बता दूंगा। ये देखो, राइट एफिशिएंट सूडो कोड। सही है, मैं तुम लोगों को टाइमर स्टार्ट कर दूँ। You guys can have around twenty minutes I think. सही है, ट्वेंटी मिनट्स सही है तुम लोगों के लिए? चैट पे बताओ, ये सुनो, ट्वेंटी मिनट्स इनफ। हाँ, कोडिंग भी करनी है, रीड रीडिंग के साथ कोडिंग, पार्ट ए करना है, इसका सिर्फ पार्ट ए करना है। क्वेश्चन नंबर एट। बेटा मुझे नहीं पता आ रहे अभी, तुम सॉल्व क्वेश्चन तो पढ़ो, तो तुमने क्वेश्चन पढ़ा नहीं, तुम पता नहीं क्या बोल रहे हो। बबल सॉर्ट से होगा, बबल सॉर्ट कहाँ से आ गया भाई इसमें? पढ़ो तो क्वेश्चन। चलो बिस्मिल्लाह करो। I am gonna start your timer, it's around 5:26 at the moment. तो अराउंड 5:46 तक का तुम लोगों को हम टाइम दे सकते हैं जनाब, अराउंड 5:46। चलो बिस्मिल्लाह करो। और बेटा सबने खुद सॉल्व करना है। अब्दुल्ला अमीर और मायदा इरफान, मुझे तुम दोनों की वर्किंग चाहिए। सही है, अब्दुल्ला अमीर और मायदा इरफान, जो भी कोड करोगे question number eight part A का, मुझे तुम दोनों ने व्हाट्सएप पे भेजना है। बाकी कोई ना भेजे भाई, बराए मेहरबानी। मेरा व्हाट्सएप पहले ही मर चुका है, इतने मैसेजेस के अल्लाह बचाए। तो बस हमारे पास अब्दुल्ला अमीर साहब और मायदा इरफान, ये दो जो हैं हमारे पास शख्सियात मखलूक, वो हमें तस, वो भेजेंगे, कोड की पिक्चर्स भेजेंगे ताकि हम चेक करें। सही है। तो let me pause my pause the recording and mute myself as well. Good luck. Okay जनाब, अब सबका फोकस चाहिए। और चैट पे बताओ, हो गया? स्टार्ट करूँ? पाँच मिनट, पाँच मिनट का क्या करोगे तुम? छोड़ो यार, तुम क्या करोगे? बस ठीक है, ये बताओ रफली आइडिया तो बन गया ना?
बस समझ आया, लेकिन कंप्लीट नहीं हो रहा। कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं, कोई मसला नहीं। बेहतरीन बेहतरीन बेहतरीन। चलो देखते हैं ना, अभी पढ़ते हैं, मैं भी पहली दफ़ा पढ़ूँगा और मैं कोशिश करता हूँ। अ, मैं ना एक काम करते हैं, लेट्स डू दिस। नहीं ये एफिशिएंट नहीं है, ज़रा इसको स्टार्ट करते हैं। अब ज़रा मेरे साथ फोकस कर लो भाई। चलो भाई चलो भाई चलो भाई चलो भाई, अब ज़रा सब देखो यहाँ पे। अब यही सेम चीज़ जो तुमने सॉल्व की है ना, अब मैं इसको समझता हूँ, समझने की कोशिश करता हूँ और एक अपनी रफली अंडरस्टैंडिंग बनाने की कोशिश करते हैं कि मैं इसको किस तरीके से सॉल्व करूँगा, ठीक है। नाउ द थिंग इज, जब हम यहाँ पे बात करते हैं कंप्यूटर शॉप असेंबल्स, अब सिर्फ रीड कर रहा हूँ और सिर्फ सिर्फ गौर से चीज़ों को देखो, ये सवाल फिर से रिपीट नहीं होने वाला है, सही है। यही सेम क्वेश्चन तुम लोगों का फिर से नहीं आएगा, लेकिन जो चीज़ इस सवाल से हम सीख सकते हैं that is how to read a question, how to basically understand a question, फिर उसके मुताबिक सोचते किस तरीके से। चलो let's start. A computer shop assembles computers using item bought from several suppliers. अब पढ़ा इसको, अब उर्दू में ट्रांसलेट करो। एक कंप्यूटर शॉप है, कंप्यूटर्स को असेंबल करती है using items bought from several suppliers, मतलब उन आइटम से करती है जो कि अलग अलग सप्लायर से उसने लिए होते हैं, ख़रीदे होते हैं, ठीक है। A text file stock dot T X T, एक फाइल है stock dot T X T के नाम से, वो सारी इंफॉर्मेशन हर एक एक आइटम के बारे में जो है वो उसमें स्टोर कर, करी हुई है उसने, उस, उसमें मौजूद है, ठीक है। Information for each item is stored as a single line. Single line जब भी आएगा तो ऑफकोर्स एक्सट्रैक्शन की बात हो रही है in the stock dot T X T file in the format. पहले आइटम नंबर है, then we have supplier code and then we have description. तो ये सारी चीज़ें मेरे पास मौजूद हैं in a line, in a single line. Item number, supplier code, description, of course ये तीनों चीज़ें जो हैं वो स्ट्रिंग वैल्यूज़ हैं क्योंकि टेक्स्ट फाइल में मौजूद हैं। आगे बढ़ते हैं, item number, item information is as follow. Item number जो है वो फोर डिजिट न्यूमेरिक करेक्टर है, फोर न्यूमेरिक करेक्टर्स, चार न्यूमेरिक करेक्टर्स हैं, unique for each item in the range zero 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 one two five nine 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 nine, इस तरीके से मेरे पास नंबर्स मौजूद हैं। एंड द थिंग इज कि ये स्ट्रिंग वैल्यूज हैं। ये मुझे किस तरीके से पता चल रहा है, क्योंकि ऑफकोर्स जीरो जो उसके प्रीसीडिंग नंबर्स हैं वो जीरो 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 हैं, तो इसका मतलब क्या है कि वन से पहले अगर जीरो आ रहा है, इसका मतलब अगर उसको कंसिडर करना है आपने तो वो ऑफकोर्स एक स्ट्रिंग वैल्यू होगी। और कोटेशन मार्क्स में बहुत क्लियरली हमें ये चीज़ बता रहे हैं कि एक स्ट्रिंग वैल्यू ही है। Supplier code five alphabetic characters, ये फाइव अल्फाबेटिक करेक्टर्स होंगे, मतलब ए स्मॉल ए से जेड, कैपिटल ए से जेड, कैपिटल जेड तक ये करेक्टर्स होंगे। इनके अलावा और कोई भी चीज़ अल्फाबेटिक करेक्टर्स, अल्फाबेटिकल करेक्टर्स नहीं कहलाती है। तो अगर ये दोनों हैं तो दैट्स परफेक्ट।
चलो आगे बात करते हैं आप लोगों से। ठीक है, ये समझ आ गई। सप्लायर कोड जो होगा वो फाइव डिजिट्स करेक्टर्स होंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन जो है वो क्या है भाई, एक स्ट्रिंग है, एक string minimum of twelve characters. अब देखो, अब मैंने ये चीज़ पढ़ी, तुम लोगों ने क्या पढ़ा, बस नॉर्मली पढ़ लिया इसको। अब मैं इसके बारे में सोच रहा हूँ कि अगर ये चीज़ इसने लिखी है तो ये चीज़ इसने क्यों लिखी है, राइट। हर चीज़ का मकसद है यहाँ पे। तो अब तुम लोगों ने ये चीज़ नहीं करनी कि बस इसको रीड किया, तुम लोगों ने समझ लिया हाँ भाई मिनिमम बारह कैरेक्टर्स होंगे। नहीं, सोचना किस तरीके से, सोचना इस तरीके से कि अगर इसने चीज़ लिखी है तो ये क्यों लिखी है। And the reason is minimum twelve characters. इसमें मैंने अब केस सोचा है कि ऑफ कोर्स मैंने अभी क्वेश्चन नहीं पढ़ा, मैंने एक जनरल सा केस सोच रहा हूँ कि अगर ये बोला minimum of twelve characters, that means कि हो सकता है कि ट्वेल्व कैरेक्टर्स हो मिनिमम, हो सकता है थर्टीन हो, हो सकता है टेन हो, हो सकता है फोर्टीन हो, हो सकता है सिक्सटीन हो, सही है। तो मैंने फौरन से चीज़ों को लिंक करना स्टार्ट किया यहाँ से कि जब भी वो ऐसी बात कर रहा है, कुछ अजीब सी उसने बात की, पहले सारे कैरेक्टर्स बता रहा था कितने कितने नंबर्स हैं, एकदम से बोला अ मिनिमम ऑफ ट्वेल्व कैरेक्टर्स, तो हो सकता है थर्टीन हो, हो सकता है ट्वेंटी हो, हो सकता है फिफ्टीन हो, बस मिनिमम ट्वेल्व होंगे, सही है। तो मैंने सोचना स्टार्ट किया अगर मुझे डिस्क्रिप्शन की लेंथ चाहिए होगी तो मैं टोटल लेंथ में से नाइन को सब्ट्रैक्ट कर दूंगा। नाइन क्यों? क्योंकि आइटम नंबर जो था वो फोर था, फोर डिजिट्स हैं और सप्लायर कोड is five, तो टोटल माइनस नाइन कर दूंगा तो मेरे पास डिस्क्रिप्शन की लेंथ आ जाएगी। ये चीज़ अभी फिलहाल के लिए इररेलेवेंट काम कर रहा हूँ, क्यों कर रहा हूँ, लेकिन मैं सोच रहा हूँ, अपनी अंडरस्टैंडिंग बिल्ड कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने अभी सवाल नहीं पढ़ा, शायद इसकी जरूरत ना हो जो मैं कर रहा हूँ, लेकिन जब मैं पढ़ूंगा क्वेश्चन को तो मैं अपने दिमाग में सोचता रहूंगा। ठीक है, यहाँ तक हो गया, यहाँ तक मुझे समझ भी आ गया। तीन चीज़ें एक ही लाइन के अंदर मौजूद हैं। अब वो कह रहे हैं the file is organised, file जो है आपकी ऑर्गेनाइज्ड है, मतलब एक तरीके से सेट हुई हुई है उसमें, in ascending order of item number, in ascending order of item number, मतलब पहले ज़ीरो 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 वन है, फिर उसके बाद ज़ीरो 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 टू है। मैं पहले भी बता चुका हूँ स्ट्रिंग कंपैरिजन्स बिल्कुल होते हैं, of course zero zero two is greater than zero zero one, all दो स्ट्रिंग वैल्यूज हैं लेकिन कंपैरिजन होते हैं। फिर ज़ीरो ज़ीरो थ्री आएगा, इस तरीके से असेंडिंग ऑर्डर में मौजूद होंगी। ठीक है जनाब, अब वो क्या कह रहे हैं, एंड डज not, कुछ हाईलाइट कर दिया, अब समझने की कोशिश करते हैं इसने हाईलाइट क्यों किया। The file is organised in ascending order of item number and does not contain all possible values in the range. क्या मतलब हुआ, मुझे समझ नहीं आया, मेरे सर के ऊपर से गुजर गई। फिर से पढ़ते हैं। जो भी फाइल है आपकी ऑर्गेनाइज हुई हुई है, एक एक वर्ड को मैं ट्रांसलेट कर रहा हूँ असेंडिंग ऑर्डर में आइटम नंबर के, ठीक है। And does not contain all possible values in the range, and does not contain all possible values in the range. क्या मतलब हुआ, ज़रूरी नहीं है, अब मैं ट्रांसलेट कर रहा हूँ, ज़रूरी नहीं है कि जो भी रेंज है which is zero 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 one से फाइव नाइन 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 तक, ज़रूरी नहीं है कि वो सारी वैल्यूज उसमें एग्जिस्ट करती हैं। हो सकता है ज़ीरो ज़ीरो थ्री ना हो, हो सकता है ज़ीरो ज़ीरो टेन ना हो, हो सकता है फाइव नाइन नाइन एट ना हो, हो सकता है फोर नाइन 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 ना हो। तो it's basically ज़रूरी नहीं है कि सारी चीज़ें मौजूद हों, ठीक है।
तो ये चीज़ मैंने यहाँ से समझ ली, ठीक है। आगे क्या कह रहा है भाई, अब programmer has started to define program modules as follow. कुछ मॉड्यूल्स हैं प्रोग्राम के, वो बनाए हुए हैं उसने यहाँ पे। सब एग्जिस्ट, सब एग्जिस्ट मतलब सप्लायर एग्जिस्ट, एक ऑलरेडी रिटर्न है, पहले से लिखा हुआ है, अब आपने इसको सिर्फ इस्तेमाल करना होगा, ऑलरेडी रिटर्न है। क्या है लेकिन उसको समझना ज़रूरी है। It's more like a built in function, इस तरीके से हम इसको डील करेंगे कि ये kind of a built in function हमारे पास मौजूद है। Called with the parameter of type string, एक स्ट्रिंग पैरामीटर होगा जिसमें हम लोग रिप्रेजेंटिंग अ सप्लायर कोड, उसमें एक सप्लायर कोड मौजूद होगा और वो ट्रू और फॉल्स रिटर्न करेगा। Returns true if the supplier code is already in use, मतलब अगर वो ऑलरेडी किसी पर्टिकुलर, अम, एक तरीके से आइटम के साथ मौजूद है, अ, आप लोगों का सप्लायर कोड, तो वो उसमें आप लोगों को बताएगा, रिटर्न करेगा। Return true if the supplier code is already in use, मतलब ट्रू रिटर्न करे जब ऑलरेडी यूज में है, अगर इस्तेमाल हुआ हुआ है तो ट्रू, अदरवाइज रिटर्न फॉल्स, अगर वो चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती है तो वो फॉल्स रिटर्न कर देगा। तो अभी यहाँ चीज़ थोड़ी बहुत चीज़ें मुझे समझ आई यहाँ पे, ठीक है। अब वो क्या कह रहा है, is new sup, is new sup मतलब is new supplier, एक और मॉड्यूल है, called with the parameter of type string representing a new supplier code, एक नया सप्लायर कोड इसमें आप लोगों को देंगे। और उसके बाद वो क्या कह रहा है, रिटर्न्स ट्रू, ट्रू को रिटर्न करेगा if the string only contains alphabetic characters, सही है, अगर सिर्फ और सिर्फ अल्फाबेटिक करेक्टर्स हैं उसमें तो it will return true. मतलब अगर ऐसा कुछ नंबर लिखा हुआ है A five four B C इस तरीके से, this is totally wrong, ये सप्लायर कोड नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्योंकि इसमें सारे पांच के पांच कैरेक्टर्स जो हैं आपके क्या हैं, अ, ज-, पांच के पांच कैरेक्टर्स, सारे के सारे कैरेक्टर्स आपके अल्फाबेटिक नहीं है। तो मैंने एक एग्जाम्पल ली, मैंने एक चीज़ पढ़ी, मुझे समझ नहीं आई, मैंने उसके एग्जाम्पल को देखा, अब मुझे थोड़ा सा एक रफली आइडिया हो गया। तो वैलिड कौन सी होगी, ए ए बी सी सी या डी, इस तरीके से। It's like अगर इस तरीके से चीज़ मौजूद है, अल्फाबेटिक कैरेक्टर्स हैं तो परफेक्ट, ठीक है। अब वो कह रहे हैं called with the parameter of type string representing a new supplier code returns true, true return करेगा अगर string only contains alphabetic characters. अब अपर केस भी हो सकते हैं, लोअर केस भी हो सकते हैं, सही है। मतलब मुझे दोनों को देखना है, मुझे ए को भी ए टू जेड वाली रेंज को भी देखना है, कैपिटल ए टू जेड वाली रेंज को भी देखना है, सही है। तो that's the, uh, concept over here. And the supplier code is not already in use, and the supplier code is not already in use. अच्छा, मैंने ये चीज़ पढ़ी, the supplier code is not already in use. फिर से पढ़ता हूँ और मैं इसको समझने की कोशिश करता हूँ ये चीज़ मैं किस तरीके से करूँगा। वो कहना चाह रहा है हम ट्रू रिटर्न करेंगे अगर सारे अल्फाबेटिक कैरेक्टर्स होंगे और अगर वो सप्लायर अभी तक इस्तेमाल नहीं हुआ होगा तो।
तो हम लोगों ने ऊपर जाके देखा कि मेरे पास एक ऐसा फंक्शन मौजूद था which is known as supplier exist के नाम से, जो यही के, यो बेसिकली यही काम कर रहा था कि वो एग्जिस्ट करता है या नहीं करता, ऑलरेडी इन यूज़ है या नहीं है। तो मैं इस चीज़ को इस्तेमाल कर सकता हूँ। अगर मेरा सप्लायर एग्जिस्ट की वैल्यू जो चीज़ रिटर्न कर रहा है वो ट्रू रिटर्न कर रहा है, that means कि वो ऑलरेडी यूज़ में है, तो मैं फॉल्स रिटर्न कर दूंगा इन is new सब के अंदर। और अगर मेरा सप्लायर एग्जिस्ट फॉल्स रिटर्न कर रहा है, that means कि वो अभी तक यूज़ में नहीं है, तो मैं उसको ट्रू रिटर्न कर दूंगा इन is new सब के अंदर। चलो थोड़ा सा एक रफली आइडिया हुआ है मुझे, मेरा भी मतलब प्रॉपर कोड नहीं बना, मेरे दिमाग में बस एक रफ सा आइडिया आया है इसका। इससे इस लाइन को पढ़ के फ़ौरन से मैं, मैंने लिंक किया इस पर्टिकुलर फंक्शन के साथ जो उन्होंने ऑलरेडी हमें बना के दिया हुआ है, ऑलरेडी रिटर्न है। ठीक है, अदरवाइज रिटर्न फॉल्स, मतलब अगर वो चीज़ नहीं है तो आपने फॉल्स रिटर्न कर देना है। ठीक है जनाब। और कुछ चीज़ें इसमें आपने ख्याल रखना है कि जो आप लोगों का जो सप्लायर कोड है वो फाइव डिजिट्स का होना ज़रूरी है। सही है जनाब। तो let's start with the coding part of it. अब वो क्या कह रहे हैं आप लोगों से, write pseudo code module is new sup के नाम से आपने सूडो कोड मॉड्यूल लिखना है। Module sup exist has already been written and should be used as part of your solution. Module sup exist will generate a runtime error. Runtime error देगा if the given parameter, runtime error मतलब एक एरर देगा फॉल्स और ट्रू में हमारे पास एरर्स आएंगे if the given parameter is not five characters in length. अगर आपको जो पैरामीटर है वो फाइव करेक्टर इन लेंथ नहीं है तो you are suppose to return false. तो दो केसेस ऐसे हैं जिसमें आपने फॉल्स रिटर्न करना है। अगर वो चीज़ ऑलरेडी इन यूज़ है, अगर वो चीज़ जो आप इस्तेमाल कर रहे हो वो ऑलरेडी इन यूज़ है, और उसके साथ साथ एक और चीज़ हो सकती है that is कि अगर फाइव करेक्टर्स इन लेंथ है, इन दोनों में से कोई एक भी कंडीशन ट्रू हो जाए ना, कोई एक भी कंडीशन ट्रू हो जाए, that means you are suppose to return false. सही है। तो मैं इसको और की कंडीशन लगा के सॉल्व कर सकता हूँ कि अगर इनमें से कोई एक भी वन हो जाए तो वो मैं उसको ट्रू कंसिडर करके फॉल्स रिटर्न करवा दूंगा। तो बहुत ही सिंपल सा इसका कोड है। और उसके बाद मुझे हर एक एक करेक्टर को चेक करना है अल्फ़ाबेटिक करेक्टर्स के लिए। चलो उसके बारे में मैं बाद में सोचूंगा, अभी फ़िलहाल एक जनरल एक रफ सा कॉन्सेप्ट बना है मेरे दिमाग में, अभी पूरा कोड नहीं बना है, मैंने ब्रेक डाउन करना है इसको अभी। तो let's start with the coding part. Start कर दिया करो, आहिस्ता आहिस्ता खुद ही बन जाएगा सारी चीज़ें। Let's start. ये एक फंक्शन है because you are suppose to return a value. Function is new sup. Parameters कौन कौन से हैं? Called with a parameter of type string. हम्म, इसको हम एक नाम दे देते हैं, सप्लायर कोड के नाम से दे देते हैं, सप्लायर कोड कॉलन स्ट्रिंग।
and it returns. बेटा कैपिटलाइजेशन का ख्याल रखा करो तुम लोग, जो चीज़ जैसे फंक्शन देखो कैपिटलाइज रखा मैंने, रिटर्न्स को कैपिटलाइज, स्ट्रिंग को कैपिटलाइज्ड, रिटर्न्स क्या चीज़ रिटर्न कर रहा है, बूलियन वैल्यू रिटर्न कर रहा है, ट्रू या फॉल्स, बूलियन। जनाब ये आपका हेडर तैयार हो गया। You are suppose to leave some lines for the declaration purpose, ताकि आप बाद में जब, अ, कोड हो जाए तो डिक्लेयर कर देना यहाँ पे। So I am gonna need one for flags and one for string, तो दो लाइनें तो मुझे छोड़नी ही छोड़नी है। अ, मतलब स्ट्रिंग कह रहा हूँ, स्ट्रिंग तो ऑलरेडी डिक्लेयर्ड है, करेक्टर्स चाहिए होंगे, अभी देखते हैं इसको क्या क्या चाहिए होगा, मुझे नहीं idea. I am just gonna leave some lines. अच्छा, अब मुझे पहली चीज़ चेक करनी है कि अगर उसकी लेंथ फाइव ना हो तो, पहली चीज़, और वो चीज़ ऑलरेडी यूज़ में हो तो, ये दो काम मुझे करवाने हैं। तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं बोल सकता हूँ इफ लेंथ, जो आपका लेंथ का फंक्शन मौजूद है उससे हम लोग कैरेक्टर्स को इजीली फिगर आउट कर सकते हैं, ताकि मुझे उसको फाइव से कंपेयर करवाना है। If length is not equal to five, अगर वो फाइव नहीं है, फाइव के अलावा कुछ भी है, और, और क्या मतलब एक और कंडीशन चेक करना चाह रहे हैं, मतलब हम मुझे चेक करना है कि सप्लायर ऑलरेडी इन यूज है। इन यूज के लिए क्या कंडीशन है, इन यूज के लिए कंडीशन है ट्रू। अगर supplier exist true, true return कर रहा है, that means कि वो ऑलरेडी इन यूज है। तो मैं इसको चेक कर लेता हूँ, यहाँ पे ना एक वेरिएबल बना के कर लेते हैं पहले, आ, यूज चेक के नाम से बना लेता हूँ, यूज चेक, यूज चेक थोड़ा सा लंबा काम कर रहा हूँ, ऑल्दो वो डायरेक्टली भी हो सकता था, मैं थोड़ा सा इसको ब्रेक डाउन करके करना चाह रहा हूँ। यूज चेक के नाम से मैं एक वेरिएबल बनाया मैंने, इसमें मैं सप्लायर एग्जिस्ट को कॉल करता हूँ, सब एग्जिस्ट को। अब अगर मेरे यूज चेक की वैल्यू आती है, सप्लायर कोड इसमें पास करेंगे हम लोग। अब अगर मेरे यूज चेक की वैल्यू आती है ट्रू, that means कि वो ऑलरेडी यूज में है, पढ़ते हैं returns true the supplier code is already in use, और फॉल्स आती है that means कि वो अभी तक यूज नहीं हुई है। ठीक है, तो मैंने एक रफली अपना कॉन्सेप्ट बना लिया दिमाग में। अब उसके बाद यहाँ पे मैं कंडीशन बनाता हूँ, if length is not equal to five, अगर फाइव के बराबर नहीं हुई, और, और का मतलब ये कंडीशन या तो उसके बाद वाली condition, use check is equal to true, और अगर यूज चेक ट्रू के बराबर है then what I am suppose to do, then I am suppose to return फॉल्स, मैं यहाँ पे फॉल्स रिटर्न कर दूंगा। सही है जनाब, तो दैट्स वन थिंग। अच्छा, इसको एंड if कर देते हैं। अभी मैंने सिर्फ एक चीज़ की है, या तो यूज चेक ट्रू हो जाए या तो लेंथ आप लोगों की फाइव के बराबर ना हो, तो वो दोनों सिनेरियोज में से कोई एक भी कंडीशन ट्रू हो जाएगी तो वो फॉल्स रिटर्न करके आप लोगों का जैसे रिटर्न फॉल्स हो जाता है तो अब उसके बाद आगे कोड नहीं काम करता। अगर रिटर्न फॉल्स कर देते हैं तो रिटर्न हो जाए कोई भी चीज़ तो that means अब आपका कोड आगे काम नहीं करेगा, वहीं पे आप रुक जाओगे। ठीक है, चलो अब मुझे दूसरी चीज़ चेक करनी है, और दूसरी चीज़ क्या चेक करनी है, आप लोगों के हर एक एक अल्फ़ाबेट्स को चेक करना है। ठीक है, कि आपका अल्फ़ाबेट जो है वो हमारा जो है, अ, जो नंबर करेक्टर्स हैं, क्या वो अल्फ़ाबेटिकल करेक्टर्स हैं या नहीं है। अब इसके लिए मैं किस तरीके से सोचूंगा, अच्छा मुझे ये बताओ, जब भी ऐसा सिनेरियो आता है तुम लोग बताना मुझे, क्या मुझे, अ, अगर अल्फ़ाबेटिक करेक्टर्स को चेक करना है तो क्या मुझे तुम लोगों के दिमाग में थोड़ा बहुत रिकॉल हो रहा है, क्योंकि हम ऐसे सवाल कर चुके हैं अपने लेक्चर्स के अंदर। मैं तुम लोगों से सवाल करता हूँ कि क्या तुम लोगों को कुछ ऐसी चीज़ याद आ रही है कि हम जब, अ, करेक्टर्स को देखते हैं, कोई ट्रेस टेबल का कॉन्सेप्ट कुछ आ रहा हो कि एक एक करेक्टर को सिंगल एक्सट्रैक्ट करना, ये सुनो, कुछ याद आ रहा है? मिड इंडेक्स कॉमन वन की लॉजिक याद आ रही है Fatima? Fatima Zulqarnain, mid index comma one की लॉजिक याद आ रही है? एक एक करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करना है। तो बस बेटा, तो यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, यहाँ पे क्या करना होगा? ठीक है, हाँ मैंने लेंथ को उसमें पास नहीं किया वेरिएबल, एक मिनट मैं यहाँ पे कर देता हूँ, सॉरी पास ही करना भूल गया भाई। एक मिनट को मैं इसको यहाँ पे पास कर दूँ। हम्म, चलो सप्लाई कोड यहाँ पे लेंथ के अंदर पास होना था, my bad. अच्छा देखो, अ, फातिमा, तुम्हें अगर ये चीज़ रिकॉल नहीं हुई ना फौरन ही इसको सिर्फ देखने के बाद कि मुझे अल्फ़ाबेटिक करेक्टर्स को चेक करना है कि मेरे पास ये जो करेक्टर्स हैं क्या ये अल्फ़ाबेटिक करेक्टर्स हैं या नहीं है, तो उसका सिंपल सा सिनेरियो है that is कि आपके दिमाग में फ़ौरन क्या चीज़ आनी चाहिए कि मुझे एक एक करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करना है। जब भी मैं एक एक करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करके मैं चेक करूँगा if it is, uh, मुझे अब एक तरीके से ना दो कंडीशंस बन सकती हैं, either it could be greater than equal to A और less than equal to Z, या ये सिनेरियो है मेरे पास। और दूसरा सिनेरियो क्या हो सकता है, is it is greater than small a and less than Z. इस तरीके से आपने कंडीशन बनानी है आपकी। इन दोनों में से आपकी कोई एक भी कंडीशन ट्रू हो जाए that means आपने कंसिडर करना है, और दोनों फॉल्स हो गए तो मतलब वो अल्फाबेटिक कैरेक्टर्स नहीं था। सही है। चलो अब जरा इसकी कंडीशन बनाते हैं, किस तरीके से बना सकता हूँ। अच्छा बेटा फातिमा, तुम्हें ये चीज़ समझ आई जो मैंने अभी बोला, फातिमा जुल्करनैन, कि हर एक ही कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करेंगे, ये चीज़ समझ आई? जल्दी जल्दी बेटा चैट पर आ जाओ। चलो अब देख लो भाई, मैं ज़रा पहले सॉल्व कर दूं फिर तुम लोग की चार्ट ओपन करके जो भी क्वेरीज हैं उनको देखेंगे। अच्छा अब मैंने इसके बारे में सोचा कि भाई मुझे क्या करना चाहिए। मुझे पता है कि भाई पांच कैरेक्टर्स होंगे। अब फॉर एग्जांपल अगर पांच कैरेक्टर्स नहीं थे तो वो पहली रिटर्न फॉल्स करके आगे नहीं बढ़ता, ठीक है। अब अगर उसमें पांच कैरेक्टर्स हैं तो मुझे क्या करना है, एक एक कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करना है। वो मैं किस तरीके से करूंगा, मैं बोलूंगा for index arrow one two five. ये क्यों कर रहा हूँ, अब मैं काम करता हूँ एक यहाँ पे ना वो बना लेते हैं करेक्टर के नाम से वेरिएबल। इसके अंदर एक्सट्रैक्ट करवाएंगे मिड के फंक्शन से, mid supplier code, supplier code. ये चीज हम लोगों ने एक्सट्रैक्शन की क्लास में की थी, whenever you want to extract one element at a time, supplier code index comma one. ये कौन सी टेक्निक है, ये है कि भाई इंडेक्स की वैल्यू पहले होगी वन, तो वन कॉमा वन मतलब पहला कैरेक्टर, फिर इंडेक्स की वैल्यू टू हो जाएगी, टू कॉमा वन मतलब सेकंड कैरेक्टर, टू से स्टार्ट करो और एक ही कैरेक्टर चाहिए, फिर थ्री से स्टार्ट करो एक ही कैरेक्टर चाहिए, फोर से स्टार्ट करो एक ही कैरेक्टर चाहिए। हम एक एक कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करेंगे और उसके बाद मेरे पास वैल्यू आती जाएगी कैरेक्टर के अंदर। अब मैंने अपनी कंडीशन बनानी है, तो if character is greater than small a, सही, स्मॉल ए से बड़ा है, अच्छा greater than equal to, greater than equal to small a, मतलब हो सकता है ना कि ए भी तो हो सकता है। अब इसके साथ हम लोगों ने देखना है greater than equal to small a and, थोड़ी सी ना मैं बड़ी कंडीशन बना रहा हूं, and character less than equal to Z. तो ये एक कंडीशन बन गई मेरी, सही है। ये कंडीशन बनाई है मैंने लोअर केस के लिए। अब मैं कंडीशन बना रहा हूँ और, और के साथ कंडीशन बनेगी अपर केस के लिए, सही है। अब मैं अपर केस के लिए कंडीशन देखो, यही सेम कंडीशन है, character it is greater than equal to capital A and character is less than equal to capital Z. Quotation marks, quotation marks, quotation marks, quotation marks, quotation marks, quotation marks, quotation marks. So this is how you are supposed to do it. I know this is a very, um, अजीब सा तरीका करने का, लेकिन मैं ये चीज़ क्यों कर रहा हूँ, मैं तुम लोगों के दिमाग के मुताबिक कर रहा हूँ, वरना हम इसमें बिल्ट इन फंक्शंस लगा के टू लोअर करके वो सब चीज़ें कर सकते हैं, राइट। वो भी मैं तुम लोगों को दिखा दूंगा ताकि तुम लोगों की प्रॉब्लम सॉल्विंग में इजाफा हो, थोड़ा बहुत सोचने का तरीका थोड़ा सा डिफरेंट हो। लेकिन अभी यहाँ पे इस चीज़ को देख लो, मैं अभी फिलहाल प्रॉब्लम को सॉल्व करने की कोशिश कर रहा हूँ। यहाँ पे मैंने क्या किया, मैंने बोला if character is greater than equal to A and character is less than equal to Z, ये एक कंडीशन बना दी मैंने एंड के साथ, मतलब ए से बड़ा होना चाहिए स्मॉल ए से और जेड से छोटा होना चाहिए, एक कंडीशन बन गई। इसके साथ और वाली कंडीशन बनाई मैंने, और मतलब या तो ये वाली कंडीशन ट्रू हो जाए, ये वाली जो ग्रीन से हाईलाइट की है, या तो नीचे वाली कंडीशन ट्रू हो जाए। इनमें से कोई एक भी कंडीशन ट्रू हो गई, इसका मतलब है कि वो अल्फाबेटिकल करेक्टर है, ठीक है जनाब, वो पर्टिकुलर करेक्टर अल्फाबेटिक करेक्टर है। तो हम क्या करेंगे, आम, मुझे क्या करना है यहाँ पे, हम एक फ्लैग से कर सकते हैं इसको, हम इसका एक फ्लैग बना सकते हैं यहाँ पे ना, फॉर एग्जाम्पल अल्फा फ्लैग बोल देते हैं इसको, अल्फा फ्लैग। इसको मैं इनिशियलाइज कर रहा हूँ फॉल्स से, इसको इनिशियलाइज कर देते हैं, चलो फॉल्स ही कर देते हैं। मैंने एक फ्लैग बनाया ताकि मैं चेक कर सकूं इसको। अच्छा, if character is greater than equal to A and character is less than equal to Z और character is greater than equal to A and character is less than equal to Z, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम अपने फ्लैग को अपना फॉल्स ही रखेंगे, हम अपने फ्लैग को फॉल्स ही रखेंगे। चलो, और एल्स के अंदर क्या कर देंगे, इस फ्लैग को ऑपोजिट अल्फा फ्लैग ट्रू कर देंगे। तो इमेजिन करो, अब जरा मैं इसको थोड़ा सा ड्राई रन करके दिखाता हूँ तुम लोगों को यहाँ तक, इस सिर्फ इस if condition को हो क्या रहा है यहाँ पे, इसको मैं जरा वो भी बंद कर दूं, नेक्स्ट इंडेक्स।
चलो एक जनरली यहाँ पे थोड़ी थोड़ी बहुत चीज़ों को देखो। यहाँ पे मैंने क्या किया और क्यों किया, मैंने एक फ्लैग बनाया अल्फा फ्लैग के नाम से, मतलब अल्फाबेटिकल कैरेक्टर के लिए एक फ्लैग बनाया मैंने। अब कर क्या रहे हैं, हम एक एक कैरेक्टर पे जा रहे हैं, for example A B C D E, ठीक है जनाब, ये हमने पांच कैरेक्टर्स ले लिए। अब वो क्या करेगा, character mid A B C D E index one है, वन कॉमा वन, मतलब ए को एक्सट्रैक्ट किया उसने। अब उसने ए को एक्सट्रैक्ट करने के बाद कंडीशन चेक की, इस character A is greater than equal to A and is it less than equal to Z, ये वाली कंडीशन ट्रू हो गई, और, और के बाद ये वाली कंडीशन फॉल्स हो गई। जब ये वाली कंडीशन फॉल्स, ऊपर वाली कंडीशन ट्रू और, और लगा हुआ था, that means कि आपकी कंडीशन ट्रू कंसिडर होगी, हम लूप में आ जाएंगे, अल्फा फ्लैग को अभी तक फॉल्स ही रखेंगे, मतलब अभी चेंज मत करो, बिल्कुल ठीक है यहाँ तक आपका कोड। चलो अब उसके बाद क्या करना है, आगे बढ़ो, अब बी पर आ जाओ, दूसरा फॉर लूप चल रहा है, बी पर आ जाओ, supplier code index comma one मतलब two comma one, two comma one मतलब बी। जब हम बी को एक्सट्रैक्ट कर लेंगे फिर वही सेम चीज चेक करो, स्मॉल बी था, small B is greater than equal to A, मैं इसमें ना एक कैपिटल बी डाल देता हूँ, हाँ, if, if B is greater than equal to A and less than equal to Z, ये भी कंडीशन ट्रू हो गई, दूसरी वाली कंडीशन फॉल्स हो गई, लेकिन क्योंकि और लगा हुआ था, एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है तो वो अल्फा फ्लैग को अभी भी फॉल्स ही रखेगा, तो अभी तक मेरा अल्फा फ्लैग फॉल्स ही है। अब आज जो तीसरी दफा लूप चल रहा था, इंडेक्स की वैल्यू होगी three, three comma one, three comma one का मतलब है सी एक्सट्रैक्ट हो चुका है। Is C greater than equal to A, बिल्कुल है, it is less than equal to Z, बिल्कुल है, कंडीशन ट्रू हो गई और लगा हुआ था। दूसरी कंडीशन को चेक करो, वो फॉल्स हो जाएगी क्योंकि ऑफ कोर्स कैपिटल ए और कैपिटल जेड के दरमियान लाई नहीं करता है। चलो ये कंडीशन फॉल्स हो गई, अल्फा फ्लैग अभी भी फॉल्स, अ, ही रहेगा, क्यों, ट्रू हो गई कंडीशन एक तरीके से। अब आ जाओ सी के ऊपर, अब आ जाओ सी, अ, सी कर दिया, अब हम डी को एक्सट्रैक्ट करेंगे। फोर्थ टाइम लूप चल रहा था, फोर्थ टाइम लूप चल रहा था, कैपिटल डी है, इस capital D greater than equal to A, ninety seven of it's less, क्योंकि सिक्सटी फाइव से स्टार्ट होता है, तो ये कंडीशन फॉल्स हो गई, ये कंडीशन भी फॉल्स हो गई। जब ये कंडीशन फॉल्स हो गई, अब दूसरी वाली कंडीशन पे आके चेक करो, इस कैपिटल, इस D is greater than equal to capital A, it is condition true, it is less than equal to Z, it is condition true. तो ये वाली अब कंडीशन ट्रू हो रही है क्योंकि और लगा हुआ था, एक भी कंडीशन ट्रू हो जाती है, हम लोग फ्लैग को अभी भी फॉल्स ही रखेंगे। ठीक है जनाब, अब दूसरी चीज देखते हैं, यहाँ तक अभी तक फॉल्स थी, फिर ई आ गया, ई पे भी यही सेम सिनेरियो होगा, ऊपर वाली कंडीशन ट्रू हो जाएगी, नीचे वाली फॉल्स हो जाएगी, और लगा हुआ था अल्फा फ्लैग फॉल्स ही रहेगा जनाब। इसके बाद हम एक काम करते हैं, ये तो सारे सिनेरियो मेरे सही काम कर रहे थे, और अब लूप से बाहर आके मैं बोलूंगा कि अगर मेरा अल्फा फ्लैग अभी भी फॉल्स ही रहा लूप चलने के बाद, पांच लूप चलने के बाद अगर मेरा अल्फा फ्लैग फॉल्स ही रहा, that means कि मेरा जो सप्लायर कोड था ना that is working fine, वो बिल्कुल सही है, उसके अंदर पांच अल्फ़ाबेटिकल कैरेक्टर्स मौजूद हैं। अब एक ऐसी एग्जांपल ले लेते हैं इसको समझने के लिए अपने लिए कि जिसमें हमारे पास अल्फ़ाबेटिकल कैरेक्टर्स ए है, फिर बी है, फिर वन है, सी डी इस तरीके से मौजूद है मेरे पास। हमने स्टार्ट किया for index one to five character mid supplier code index comma one. अब यहाँ पे पहली कैरेक्टर आया ए, ए को चेक किया, पहली कंडीशन ट्रू गई, अल्फा फ्लैग अभी भी फॉल्स ही है, सही है। अच्छा, अब मुझे ऐसा लग रहा है कि इसमें हम लोग कोड गलत हो जाएगा हमारा, तो कोड गलत क्यों हो जाएगा? अब इसके मुताबिक क्योंकि वन के बाद सी आएगा तो अल्फा फ्लैग तो फिर से फॉल्स हो जाएगा, राइट। तो ये ये लॉजिक तो काम नहीं करेगी फिर। हम्म जनाब, हम एक काम कर सकते हैं, हम एक काम ये कर सकते हैं कि जैसे ही मेरे पास कोई और करेक्टर आए तो अल्फा फ्लैग को ट्रू करने के बजाय ना हम यहाँ पे रिटर्न करवा दें। देखा, अब ये चीज़ मैंने सोची, अब मैं एग्जाम के अंदर इस चीज़ को किस तरीके से करूंगा, मैं ज़रा इसको थोड़ा सा तुम्हें करके दिखाता हूँ। फॉर एग्जाम्पल सपोज करो हमने जो लॉजिक अभी बनाई हुई है that is a आया, it is greater than equal to A, condition true हो रही है, ये वाली फॉल्स हो रही है, अल्फा फ्लैग फॉल्स ही रहा। फिर उसके बाद हमने देखा कि भाई दूसरा कैरेक्टर that was B, पहली कंडीशन ट्रू, दूसरी फॉल्स, अल्फा फ्लैग फॉल्स ही रहा। फिर उसके बाद आ जाओ तीसरी दफ़ा that is one, one पे जैसे ही आया ये दोनों कंडीशन फॉल्स हो गई, एल्स पर आए अल्फा अल्फा फ्लैग को हम ट्रू कर चुके हैं, ये चीज़ ट्रू हो चुकी है। जब ये चीज़ ट्रू हो चुकी है, या तो फिर कंडीशनल लूप होता तो वो ऑटोमेटिकली रुक जाता, लेकिन चलो अभी फिलहाल इस, इसी से समझने की कोशिश करते हैं। चलो हम लोगों का ये चीज़ ट्रू हो गई। अब हमने क्या किया, लूप तो नहीं रुक रहा क्योंकि फॉर लूप है। अब हम लोग चले जाएंगे सी की तरफ, सी की तरफ जाएंगे, सी में वही कंडीशन ट्रू हो जाएंगी, अल्फा फ्लैग फिर से फॉल्स हो जाएगा। अब ये ट्रू हो गया था लेकिन वो फिर से फॉल्स हो गया, which is totally wrong, ये नहीं होना चाहिए था। फिर डी आया, फिर डी में भी यही सेम सिनेरियो हो गया कि भाई फिर से वो फॉल्स हो गया। तो जब हम बाहर निकलेंगे, हमने अपनी कंडीशन क्या बनाई हुई थी, अगर मेरा अल्फा फ्लैग फॉल्स ही रहा that means कि वो सही है, लेकिन यहाँ पे तो सिनेरियो ऑपोजिट हो गया, राइट। तो अब इसके लिए हम क्या कर सकते थे, अब मैं अगर पेपर में करता इसकी करेक्शन, क्योंकि मैं पेपर के मुताबिक सोच रहा हूँ ना, ऑफ कोर्स हम इसको तुम्हारे सामने ही अटेम्प्ट कर रहा हूँ। तो अब मैंने एक चीज़ बनाई, लॉजिक बनाई, गलत हो गई। अब तुम लोगों के सामने पेपर में क्या करते, मैं इस चीज़ को काट देता क्योंकि मुझे अल्फा फ्लैग को ट्रू नहीं करवाना, मैं यहाँ पे रिटर्न करवा देता। इसी तरीके से जिस तरीके से मैंने कट किया ना, कट करने के बाद मैं यहाँ पे लिख देता रिटर्न फॉल्स। जैसे ही मेरे पास कोई आइटम आएगा जो कि अल्फ़ाबेटिकल कैरेक्टर नहीं होगा और कोई और कैरेक्टर होगा rather than alpha character, alphabetical character, वो रिटर्न फॉल्स कर देगा, लूप ऑटोमेटिकली, फंक्शन ऑटोमेटिकली आपका रुक जाएगा। तो यहाँ पे हमने एक करेक्शन कर ली अपनी, इसको यहाँ तक कर लिया। अब आ जाओ लूप से बाहर।
लूप से बाहर आके अब यहाँ पे हम लोग एक काम करते हैं, कंडीशन बना लेते हैं। इफ, ऑल तो ज़रूरत नहीं थी, लेकिन if alpha flag is equals to false, मतलब अगर अभी तक फॉल्स रहा, then what I'm supposed to do, then um, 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 then, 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 then return true. अगर फॉल्स रहा तो ट्रू रिटर्न कर देंगे, that means कि वो अल्फा न्यूमेरिक, अल्फा कैरेक्टर है, सॉरी अल्फाबेटिकल कैरेक्टर्स है। एंड if, simple जनाब। और एल्स में भी बना देते हैं condition, else return false, end if, that's it. ये कोड हो गया आप लोगों का। Let me just close it, end function. देखो अब इस चीज़ से समझो, कुछ चीज़ें मुझे थोड़ी सी तुम लोगों को समझानी है, दो तीन मिनट, जिसको समझ नहीं आया वो हम इसको देख लेंगे, लेकिन पहले चीज़ों को समझो। देखो मैंने तुम लोगों के सामने सॉल्व किया कोड, सही है, without using the mark scheme. जो सोचा तुम लोगों के सामने ही सोचा बैठ के, गलत हुआ उसके बारे में सोचा कि अगर देखो मैं अगर ये एग्जाम्पल डाटा नहीं करता, मुझे लग रहा था कि मेरा कोड सही है, अगर मैं ये एग्जाम्पल डाटा नहीं करता, मेरा दिमाग उसमें काम ही नहीं कर रहा था उस वक्त, उस सिनेरियो को सोच ही नहीं रहा था मैं कि अगर ऐसा हो गया कि वो वापस से फ्लैग फॉल्स हो जाता। तो अब हर सिनेरियो को आप कोडिंग करने से पहले नहीं सोच सकते हो, वो आहिस्ता आहिस्ता सारी चीज़ें फिगर आउट होती हैं। तो अब मैंने जो लॉजिक सोची, अब मैंने फिर सोचा कि अच्छा अब मैं क्या कर सकता हूँ कि मैं किस तरीके से रोकूंगा। या तो मैं इसमें स्टार्टिंग में ही कंडीशनल लूप बना देता और उससे फिर जैसे ही आता फ्लैग को फॉल्स करके लूप रोक देते ताकि वो फिर से ट्रू ना हो जाए। ये एक सिनेरियो था जो पॉसिबिलिटी थी, जो इसको सही करने का तरीका था। अब मैंने हर चीज़ के बारे में सोचना पड़ता है, ये नहीं कि भाई आपने एक ही आंसर है। मैं तुम लोगों को इसकी मार्क स्कीम भी दिखा देता हूँ। मार्क स्कीम बहुत ही सिंपल है कंपैरेटिवली जो मैंने किया। मैं भी कर सकता था कि भाई इजीली आपको वही मार्क स्कीम दिखाता और वही समझा देता, लेकिन मैंने वो चीज़ की है जो तुम लोगों को करनी है। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है, सबसे इंपॉर्टेंट यही चीज़ है कि गलतियां करो लेकिन उससे सीखो। अब मैंने एक चीज़ सीख ली, समझ ली, अब अगला अगर कोई क्वेश्चन आता है इस तरीके का तो अब मैं उसमें सोचूंगा इसके बारे में कि ये जो मैंने एक सवाल सॉल्व किया था जिसमें ये चीज़ हो रही थी, लेकिन उसमें मैं एक चीज़ में फंस रहा था which was कि जैसे ही वो ट्रू हो रहा है तो वो वापस से भी तो फॉल्स हो सकता है आगे जाके, सिनेरियो ऐसे भी तो बन सकता है, राइट। तो आपने हर सिनेरियो के मुताबिक कोड को सोचना पड़ता है। इस तरीके से ही सॉल्व करना जिस तरीके से मैंने सॉल्व किया। अब ज़रा मैं पूरा एक दफ़ा ड्राई रन कर दूं ताकि जिसको समझ नहीं आए वो समझ ले, एक फ्लो के अंदर चीज़ हो जाए, फिर तुम लोगों की क्वेरीज आएंगी।
देखो एक क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए मैंने कितना टाइम लिया तुम लोगों के लिए, अच्छा खासा लाइक अराउंड फोर्टी मिनट्स हो गए तकरीबन, समझ लो thirty thirty four thirty five minutes हो चुके हैं एक ही क्वेश्चन पे। लेकिन सिर्फ एक छोटी सी चीज़ समझ लो बस इस इस टाइम से और इस चीज़ से, that is गलतियां करोगे कोई मसले की बात नहीं, बस इंप्रूव करना सीखो। चलो अब मैंने क्या किया, I know थोड़ी लंबी हो गई लेकिन चलो सुन लो। अब सबसे पहली चीज़ मैंने एक फ्लैग बनाया यूज चेक के नाम से, उसको चेक करने के लिए क्या मेरे पास सप्लायर एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है, क्या वो जो सप्लायर कोड था उसका ऑलरेडी मौजूद है या नहीं मौजूद है, उसके लिए मैंने बनाया। फिर मैंने कंडीशन बनाई if length is not equal to five, अगर लेंथ फाइव के बराबर नहीं है और यूज चेक ट्रू है, यूज चेक ट्रू मतलब ऑलरेडी इन यूज, इसका ये मतलब है। अगर ऑलरेडी इन यूज है और लेंथ भी फाइव के बराबर नहीं है तो आप लोग इनमें से कोई एक भी कंडीशन हो जाए तो आप फॉल्स रिटर्न कर दोगे। That's one thing, एक चीज़ हो गई। इसको जैसे ही रिटर्न फॉल्स हो जाएगा लूप ऑटोमेटिक, आपका फंक्शन ऑटोमेटिकली रुक जाएगा। उसके बाद मैंने एक अल्फा फ्लैग बनाया ताकि मैं इसको चेक कर सकूं। यहाँ पे मुझे कंडीशनल लूप बनाना चाहिए था और कंडीशनल लूप भी बना सकता हूँ, और अगर कंडीशनल लूप नहीं है तो इसको फॉर के लूप से अगर हम कर रहे हैं तो अल्फा फ्लैग को फॉल्स किए, फॉर इंडेक्स वन टू फाइव, पाँच दफ़ा लूप चलेगा। Character mid supplier code index comma one, मतलब एक एक करेक्टर मुझे एक्सट्रैक्ट करना है। तो जब भी ऐसा सिनेरियो आता है, जब भी आपको अल्फा न्यूमेरिक कैरेक्टर्स देखने हो इस तरीके से, तो हमेशा एक एक करेक्टर करके उसका कंपैरिजन करवाते हैं। If character is greater than equal to A and character is less than equal to small z, ये एक कंडीशन बना ली, इसके साथ और के साथ कैपिटल ए की कंडीशन बनाई, और जब तक ये कंडीशन ट्रू रहेगी अल्फा फ्लैग को फॉल्स ही रखेंगे। एल्स के अंदर मैंने क्या काम किया है, एल्स के अंदर मैंने कहा रिटर्न फॉल्स, तो मतलब जैसे ही कंडीशन फॉल्स हो जाए मैं फॉल्स रिटर्न करके, एक दफ़ा हमारी कंडीशन फॉल्स हुई, डायरेक्टली एल्स पर आके फॉल्स रिटर्न करके लूप खत्म, फंक्शन खत्म। That means कि उसमें कोई अलग कैरेक्टर्स मौजूद हैं। फिर उसके बाद आपने क्या किया, if alpha flag is equal to false, अब मैं लूप से बाहर आ गया हूँ, अगर अभी तक फॉल्स है तो ट्रू रिटर्न कर देंगे, मतलब मेरे सारी चीज़ें सही थी, ठीक है, और अगर ऐसा नहीं है तो फॉल्स रिटर्न कर देंगे। तो that is how you are suppose to do it. सही है, कुछ थोड़ा बहुत समझ आया तुम लोगों को? यस या नो? चैट पर आओ, चैट पर आओ, चैट पर आओ। सर लास्ट if condition लगाए बगैर भी हम खाली रिटर्न करवा सकते हैं? बिल्कुल करवा सकते हो अब्दुल्ला, बिल्कुल करवा सकते हो। पूरा कोड दिखाऊं? ये लो पूरा कोड देख लो बेटा। अच्छा समझा देता हूँ, यूज चेक वाली चीज़ समझानी है, समझा देता हूँ। सर हमने फाइल क्यों नहीं ओपन की? बेटा ये फाइल का अभी पार्ट जो था, ये फाइल का पार्ट थोड़ी था, आपने क्वेश्चन पढ़ा ही नहीं। फातिमा, फातिमा जुल्करनैन बेटा तुम मुझसे व्हाट्सएप पे बात करना, एक मुझे टाइम नाम लिखने दो तुम्हारा। सर अगर पैरामीटर्स फाइव की लेंथ का ना हुआ तो सब एग्जिस्ट एरर दे देगा?
सब एग्जिस्ट एरर दे देगा नहीं ना, तो कंडीशन हमारी उसमें एक भी वो होगी ना, फॉर एग्जांपल अगर फाइव के बराबर नहीं हुआ तो कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और फिर हम दूसरी चीज को देखेंगे। सही है। सर तो फाइल का कॉन्सेप्ट कहाँ गया बेटा? अभी पार्ट आगे भी पार्ट्स हैं, तुम लोग परेशान क्यों होते हो? Sir, I checked for alphabetic characters first using the while loop and then checked for length using the index of while loop. If index greater than 5, then false. बेटा करना नहीं था मोहम्मद मोइज़, द रीजन is length का फंक्शन मौजूद है आपके पास। अच्छा मैं ज़रा चैट पॉज करूँ भाई, बहुत मैसेजेस हो गए। अच्छा सर, रिटर्न फॉल्स एंड पे आफ्टर अल्फा फ्लैग नहीं समझ आ रहा, इस चीज़ की बात कर रही हो अरीज? बेटा ये मैंने इसलिए किया है कि अगर मेरा अल्फा फ्लैग फॉल्स ही रहा सब चलने के बाद, that means कि मैं रिटर्न ट्रू कर दूंगा, मैं ट्रू रिटर्न करके बात खत्म हो जाएगी। एल्स अगर ऐसा नहीं हुआ तो फॉल्स रिटर्न कर देंगे, सिंपल काम। अच्छा जिसको यूज चेक समझ नहीं आया, यूज चेक क्या है, हमारे पास एक फंक्शन मौजूद है सब एग्जिस्ट के नाम से, सही है, सप्लायर एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। ये कर क्या रहा है, returns true if the supplier code is already in use. अगर वो ऑलरेडी इन यूज है तो ट्रू रिटर्न करता है। तो अगर वो ऑलरेडी इन यूज था जो हमने सप्लायर कोड पास किया, अगर ऑलरेडी इन यूज था तो यूज चेक की वैल्यू ट्रू हो जाएगी। जब वो ट्रू होगी तो यहाँ पे आके कंडीशन चेक करेंगे, अगर वो ट्रू हो रही है तो फॉल्स रिटर्न कर दो, क्योंकि मुझे ऐसे कोड्स चाहिए जो ऑलरेडी इन यूज ना हो। सही है। सर ओपन फाइल क्यों नहीं किया? बेटा ये फाइल्स का ताल्लुक नहीं था यहाँ पे, इस वाले पार्ट ए के अंदर कोई फाइल्स का ताल्लुक नहीं था, आगे जाके फाइल्स का ताल्लुक है। उसने यहाँ पे डायरेक्ट सप्लायर कोड को लेने का बोला है, कोई एक्सट्रैक्शन कुछ भी नहीं करवानी है आपने। सही है, पैरामीटर के अंदर वैल्यू होगी उसको हम वेरीफाई करवा रहे हैं। नहीं बेटा, नहीं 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 बिलाल नहीं, हर एक करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करके करना है। अच्छा ये मैंने यूज चेक वाली समझा दी। Can we do if character is greater than equal to one और लेस देन नाइन? नहीं बेटा, वन और नाइन से क्या ताल्लुक है सबूर, वन और नाइन से तो कोई ताल्लुक ही नहीं, हमें तो अल्फाबेटिकल कैरेक्टर्स को चेक करना है। So wouldn't the condition still be incorrect as it could return false more than once if parameter is like 55555 and shouldn't you use sub exist after it has been made clear? कोई मसला नहीं अमीर, देखो अगर लेंथ आपने देख लिया, if it is not equal to five false return हो जाएगा, यूज चेक को देख लिया तो फॉल्स रिटर्न हो जाएगा। अब दोनों सही हैं। अब तुम कह रहे हो फाइव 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 है, राइट, फाइव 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 फाइव, ये तो मैं अगर मिल जाए, सही है। फॉर एग्जाम्पल क्या होगा, फॉर के लूप में आओगे, फॉर के लूप में आने के बाद अब तुम चीज़ों को चेक करो। अब चीज़ों को किस तरीके से चेक करोगे, एक तरीके से यहीं पे फॉल्स हो जाएगी, लेकिन आके अगर हम अल्फाबेटिक कैरेक्टर्स को चेक करते हैं तो किस तरीके से होगा भाई, आपने चेक किया mid supplier code index comma one, that will give you five, दोनों कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी, एल्स में जाओगे रिटर्न फॉल्स कर दोगे, तो स्टार्टिंग में ही फॉल्स हो गया, बात खत्म, फिर आगे बढ़ने की जरूरत ही नहीं है आपको, समझे? Sir how can you, sir can you check my code?
बेटा एंड प्रोसीजर इस तरीके से इस्तेमाल नहीं हो सकता है हमद। एंड फंक्शन जो है एक ही दफा इस्तेमाल होता है, that is at the end. End function से फंक्शन नहीं रुकता। तुम कह रहे हो रिटर्न फॉल्स की जगह एंड फंक्शन लिख देते, फिर एंड फंक्शन लिख देते, इस तरीके से नहीं होता है। एंड फंक्शन सिर्फ एक ही दफा आता है, सही है। Sir why does the question say to take new supplier code in new sub? इस वजह से बोला है क्योंकि पैरामीटर के तौर पे वेरिफिकेशन करवाना चाह रहे हैं सप्लायर कोड की। वो यहाँ पे देखो एक न्यू आपने वो लेना है, call with the parameter of a new supplier code, एक नया सप्लायर कोड को टेस्ट करना चाह रहे हैं हम लोग कि क्या ये कोड एग्जिस्ट करता है या नहीं करता है, सही है। अच्छा sir I use while loop with two conditions. बेटा ऑफ कोर्स मैं देखो हर एक एक चीज़ को करने के अलग अलग तरीके हैं। मैंने बहुत ही डिफरेंट अप्रोच इस्तेमाल की, तो आप लोग बहुत डिफरेंट अप्रोच इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन अगर मेरी अप्रोच समझ आ गई तो दैट्स परफेक्ट। ठीक है नूर, वो भी ठीक है। सर कंडीशन समझा दें, ए वाली कंडीशन समझा दूं। देखो ए वाली कंडीशन क्या है हमारे पास, ए वाली कंडीशन इस तरीके की है, अगर वो ए से बड़ी वैल्यू है, मतलब ए से बड़ी वैल्यू है और स्मॉल जेड से छोटी वैल्यू है, इन दोनों सिनेरियो में वो कंसिडर होगी अल्फाबेटिकल, अल्फाबेटिकल कंसिडर होगी। कैपिटल ए से बड़ी वैल्यू है, कैपिटल जे से छोटी वैल्यू है, फिर भी वो कंसिडर होगी अल्फाबेटिकल। इनके अलावा जो रेंज है outside the range, outside these values, उनको हम कहेंगे नॉन अल्फाबेटिकल। तो उसकी कंडीशन बनाई है मैंने यहाँ पे, सिंपल, समझे सर? बट फाइल ओपन करके should we do all the working you did? नहीं बेटा, फाइल का ताल्लुक नहीं है ना यहाँ पे। फाइल्स कब ओपन करते हैं? जब फाइल से कुछ रीड करना हो या कुछ फाइल के अंदर लिखना हो, जब आप फाइल को ओपन करते हो ना, फाइल का क्या से तुम लोग यहाँ पे ताल्लुक लेकर आ रहे हो भाई? फाइल का कोई कॉन्सेप्ट यहाँ पे नहीं है। क्यों? क्योंकि इसमें यहाँ पे उन्होंने कुछ बोला ही नहीं आपको फाइल से कुछ करने को। अब नेक्स्ट पार्ट में वो बोलेंगे आपसे कि भाई आपने फाइल के is not already in the file, अब ये चीज़ फाइल से रिलेटेड आ गई। यहाँ पे तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं है, वो सिर्फ वेरिफिकेशन करवा रहे हैं एक सप्लायर कोड की, तो इसमें फाइल का तो कोई ताल्लुक ही नहीं, कोई तसव्वुर ही नहीं बनता। ठीक है, रीड मोड यूज कर लिया, क्यों यूज किया भाई? कि कहाँ कहा था, किसने कहा था रीड मोड करने का? सो हम पैरामीटर में सप्लायर कोड को बोला है, वो लेके आपने बस उसकी वेरिफिकेशन करवानी है। बेटा इस चार नाम में कोई चीज़ नहीं होती हमारे पास। सर अरसलान बेटा कोड समझ आ गया तो परफेक्ट है। एक मिनट अरसलान, मैं तुम्हारा भी नाम लिख लूँ यार, मेरा पेन कहाँ चला गया? Give me a minute please. अच्छा जी, अरसलान है मेरे पास और फातिमा है।
ये दो हैं। चलो, how to explain what they actually ask for in the code. बेटा हफ्सा, तुम्हारा सवाल है कि समझें किस तरीके से। देखो किस तरीके से समझोगी, बार बार पढ़ पढ़ के, ज़रूरी नहीं कि फ़ौरन समझ आ जाए। सही है, जब एक पजल को सॉल्व करने जाती हो क्या करती हो, सिर्फ एक ही नज़र मार के तुम्हें पजल समझ आ जाता है? नहीं होता कभी भी ऐसा। पजल के फिर हर सिनेरियो को देखती हो तुम। अगर तुम एक क्यूब को सॉल्व करने जा रही हो, रूबिक्स क्यूब को सॉल्व करने जा रही हो, तुम हर एक उसके देखोगे किस तरीके से मूवमेंट करनी होगी, क्या करना होगा। तो यहाँ पे भी सेम सिनेरियो, हर एक चीज़ को पढ़ो, समझो क्या समझाना चाह रहा है। आयशा इसी तरीके से बनेगा, एक में एंड आएगा, एक में और आएगा, आउटसाइड वाली चीज़ में। सही है। और इसकी रीजनिंग क्या है? रीजनिंग ये है, जब भी हम कंडीशन में आते हैं ना तो ए से बड़ी होनी चाहिए, जेड से छोटी होनी चाहिए, दोनों चीज़ों को चेक करना। सही है। अगर आपने कहा ए से बड़ी हो तो हो सकता है कोई और कैरेक्टर ए से बड़ा हो। अच्छा चलो अब मुझे बताओ भाई, समझ आई तुम लोगों को? ये सुनो, समझा रहा हूँ बेटा, अभी सिर्फ यस नो में जवाब दो। और में क्या फर्क है बेटा? और में ये है कि अगर ये कंडीशन ट्रू हो गई और ये कंडीशन फॉल्स हो गई, इवन then उसको वो ट्रू कंसिडर करेगा ओवरऑल कंडीशन को, ठीक है। बेसिक बस इतना सा मतलब है। अगर ये भी फॉल्स हो गई, ये भी फॉल्स हो गई, मतलब ना स्मॉल ए था ना कैपिटल था, तो आप लोग एल्स के अंदर आके रिटर्न फॉल्स कर दोगे। तो ये कॉन्सेप्ट है, ठीक है। सर रिटर्न वाला पार्ट कर दें। बेटा देखो रिटर्न क्या चीज़ है, रिटर्न जब भी आता है हमारे पास, सही, जैसे ही रिटर्न आता है, रिटर्न फॉल्स आया मेरे पास फॉर एग्जांपल, तो लूप रुक जाएगा, फंक्शंस रुक जाएंगे आपके, फंक्शन रुक के आप बाहर आ जाओगे, ठीक है। शाहाम बेटा सवाल पूछो, विजदान सवाल पूछो, मात बेटा समझा रहा हूँ, रुक जाओ, सवाल पूछो, जो चीज़ समझ नहीं है सवाल पूछो। शरियार बेटा पढ़ो बैठ के, सेकंड पार्ट तो करवाऊंगा ना, लेकिन मैं अभी पहले ये चीज़ तो क्लियर हो, फिर ही कुछ होगा ना। सवाल पूछ लो भाई। सर यूज चेक नहीं आ रही समझ, उसमें जो यूज हुआ बाकी आ गया। बेटा यूज चेक क्या है, इस चीज़ को समझो ना। यूज चेक एक ऐसा वेरिएबल है जो कि हमारे पास एक फंक्शन मौजूद है सप एग्जिस्ट के नाम से, ठीक है। सप एग्जिस्ट, सप एग्जिस्ट को स्टडी करो, क्या कर रहा है, ट्रू रिटर्न कर रहा है अगर सप्लायर कोड ऑलरेडी यूज में है, if it is already in use, सही है, तो वो ट्रू रिटर्न कर रहा है। लेकिन यहाँ पर उन्होंने बोला है हम लोगों को Return true if the string only contains alphabetic characters, is new sup के अंदर ट्रू रिटर्न करेगा अगर सिर्फ अल्फाबेटिक कैरेक्टर्स हो, and the supplier code is not already in use. मतलब हम लोगों को दो कंडीशन चेक करनी है, वो यूज में नहीं हो, सही है, जब आप उसको एक्सेप्ट करोगे, और हमारे पास वो अल्फाबेटिकल कैरेक्टर्स हों। तो ये नॉट ऑलरेडी इन यूज वाली किस तरीके से मैं चेक करूंगा? I already have a function which is known as sup exist, उसको इस्तेमाल करते हुए हम कर सकते हैं इसको, सही है। अच्छा मैं चार्ट पॉज कर रहा हूँ, बहुत ज़्यादा मैसेजेस हो गए, पहले इनको क्लियर करके फिर चार्ट ओपन करेंगे। तो सब एग्जिस्ट के नाम से हमारे पास ये चीज़ मौजूद थी, सब एग्जिस्ट। अब आपने क्या करना है, वो ट्रू रिटर्न करता if it is already in use. तो अब मैंने यहाँ पे एक यूज चेक के नाम से एक वेरिएबल बनाया जिसमें मैंने सब एग्जिस्ट को कॉल किया सप्लायर कोड को पास करके। फॉर एग्जांपल सपोज करो A four A B C D E. अब मैं चेक करने चाह रहा हूँ क्या ये ऑलरेडी एग्जिस्ट करता है या नहीं करता। अगर इसने यहाँ पे ट्रू वैल्यू दे दी that means कि ये ऑलरेडी इन यूज है, यहाँ पे हम इसको ऑलरेडी इस्तेमाल कर रहे हैं, तो इसका मतलब है कि मैं फॉल्स रिटर्न कर दूं, ये अभी फिलहाल ऑलरेडी इन यूज था A B C D E. अब इमेजिन करो यहाँ पे एक ऐसा हमने लिखा A capital A capital A B C, इस तरीके से हमने एक नया सप्लाई कोड लिखा है यहाँ पे। तो अब ये चीज़ ऑलरेडी यूज में नहीं थी, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा, फॉल्स आ जाएगा। जब यहाँ पे फॉल्स आ जाएगा, लेंथ भी फाइव थी और उसके बाद यूज चेक जो था वो फॉल्स हो गया, तो दोनों कंडीशन फॉल्स हो गई। अब आ जाओ बाहर, मतलब ये दो फाइव वाली कंडीशन ट्रू हो चुकी है मेरी कि भाई फाइव करेक्टर्स हैं, बेहतरीन हो गया। उसके बाद यूज चेक को भी चेक कर लिया, वो भी फॉल्स है मेरा, मतलब वो ऑलरेडी यूज में नहीं है। तो अब आके मैं अल्फाबेटिक कैरेक्टर्स को चेक करूंगा, सही है। तो that's the concept of use check. Hopefully समझ आ गया होगा। बेटा महात समझा रहा हूँ लड़के, परेशान क्यों जाते हो तुम, टू लोअर से भी समझा रहा हूँ। Sir this one of this one of those big scenario based question, बिल्कुल ऐसे ही क्वेश्चन नंबर एट ऐसे ही होते हैं। Sir alphabet A to Z वाली बात बता दें, लेंथ और मिड वाला फंक्शन। बेटा लेंथ और मिड वाला फंक्शन क्या है? लेंथ से तो आपके लेंथ की हमने फिगर आउट किया। अब जब हम बात कर रहे हैं मिड से, हमने क्या किया है, मिड से आप लोग एक एक करेक्टर को एक्सट्रैक्ट करते हो। फॉर एग्जाम्पल पहले ए को एक्सट्रैक्ट किया, फिर बी को किया, फिर वन को किया, फिर सी को किया, फिर डी को किया, इस तरीके से एक एक सिंगल सिंगल करेक्टर्स को एक्सट्रैक्ट करते हैं। किस तरीके से? हमने फॉर को लूप लगाया, for index one to five, character mid supplier code index comma one, index comma one मतलब इंडेक्स की वैल्यू वन होगी तो वन कॉमा वन पहला करेक्टर, फिर टू होगी two comma one second character. अब हर एक एक करेक्टर को चेक कर रहे हैं। अगर वो इस तरीके से मैंने कंडीशन बनाई हुई है ए टू जेड और कैपिटल ए टू जेड, अगर हमने पहले कंडीशन चेक की इस तरीके से, ये कंडीशन बनी हुई आपकी, इन दोनों से बाहर होगी वैल्यू तो हम उसको कंसिडर करेंगे, तो वो नॉन अल्फाबेटिक कहलाएगी। अगर इन दोनों में से अगर कोई वैल्यू बी है, स्मॉल बी, तो इसमें आ गई, लाई कर रही है रेंज के अंदर, that means कि अभी हमारे पास वो अल्फाबेटिकल करेक्टर ही है। तो मैंने कंडीशन किस तरीके से बनाई है, जो आपने करेक्टर एक्सट्रैक्ट किया है अगर वो स्मॉल ए से बड़ा है, if it is greater than small a या बराबर and if it is less than equal to Z then what I am suppose to say कि वो एक अल्फाबेटिकल कैरेक्टर है। ये एक कंडीशन बना दी। अब यही सेम कंडीशन मुझे कैपिटल के साथ भी बनानी है, ठीक है। तो कैपिटलाइज के लिए किस तरीके से बनाए, if it is greater than equal to A and character is less than equal to Z, तो मुझे क्या करना है, अल्फा फ्लैग को फॉल्स कर दो। मतलब उसको कंसिडर करो कि ये एक तरीके से दोनों सिनेरियोज हमारे, आ, दोनों जो भी कैरेक्टर आए वो अल्फाबेटिकल कैरेक्टर ही है। और अगर दोनों कंडीशन फॉल्स हो जाएंगी तो हम लोग रिटर्न फॉल्स कर देंगे। रिटर्न फॉल्स का मतलब लूप को रोक, फंक्शन को अपने रोक देंगे। तो that's the concept. और अगर मेरा अल्फा फ्लैग अभी भी फॉल्स ही रहा तो ट्रू रिटर्न कर देंगे। सही है जनाब। सो यूज चेक वाली बात स्टिल ये हो गया। अब होपफुली शाम if supply code is, uh, greater than equal to A and supply code is less than equal to A। नहीं बेटा, इस तरीके से नहीं कर सकते ज़ोहा, हर एक एक कैरेक्टर को एक्सट्रैक्ट करना है। चलो होपफुली समझ आ गई होगी। अल्फा फ्लैग ट्रू और यूज चेक फॉल्स, हाँ बाद में भी कर सकते हो विजदान। फवाज मैं करके दिखाता हूँ बेटा। सर अगर इनिशियल कंडीशन में से कोई एक भी कंडीशन ट्रू हो गई तो फंक्शन खत्म हो जाएगा। बिल्कुल ऐसे ही है रुबैशा, अगर यहाँ में एक भी कंडीशन ट्रू हो गई ऊपर वाले में तो ऑलरेडी आपका फंक्शन खत्म हो जाएगा, आगे बढ़ेगा ही नहीं, वो अल्फाबेटिकल को चेक करने की जरूरत ही नहीं है। Also sir you have to tell me, अच्छा इब्राहिम बेटा करते हैं। Sir how to think like this during the paper, बेटा बहुत सिंपल है, अगर तुम प्रैक्टिस के अंदर इस तरीके से सोच के जा रही हो ना तो पेपर में भी आ जाएगा आपको। इस चीज़ को समझो, तुम लोगों के सामने सॉल्व किया है और मैंने एक ऐसी, ऐसे लॉजिक से सॉल्व किया जो कि तुम लोगों के दिमाग में हो रही होगी। करवाने को तो मैं बहुत सिंपल कोड भी करवा सकता हूँ, लेकिन वो चीज़ क्या तुम लोग उसी तरीके से सोच रहे हो या नहीं सोच रहे, that's, that's what matters. अच्छा सर रिटर्न और अल्फा फ्लैग में डिफरेंस, अल्फा फ्लैग जो है वो अल्फाबेटिकल कैरेक्टर्स का फ्लैग है, और जो ये रिटर्न फॉल्स है अगर वो चीज़ हम लोगों के पास अल्फाबेटिकल कैरेक्टर नहीं है तो वो फॉल्स रिटर्न कर देगा। चलो सर केस सेंसिटिविटी खत्म करने के लिए अगर टू अपर या टू लोअर कर लें, अभी मैं करके दिखा रहा हूँ बेटा, अभी वही चीज़ कर रहे हैं। चलो यहाँ तक सबको समझ आ गया। शाहम पहले तुम बताओ अपना, शाहम बिन यासिर तुम्हें समझ आया? बाकी सबको समझ आया भाई? So shouldn't you use sub exist after you check that parameter has length more, uh, than 5 or else it will give runtime error? एक साथ ही चेक कर लिया, कोई फर्क थोड़ी पड़ रहा है अमीर, एक साथ चेक कर लिया। पूछो पूछो sir, I am talking about checking each character separately inside a for loop using mid function and isnum to check if a character is alphabetical or not. बेटा isnum से हम अल्फाबेटिकल चेक, चेक नहीं करते, न्यूमेरिकल चेक करते हैं बिलाल, और हमें नहीं पता कि सिर्फ न्यूमेरिकल चेक करने हैं, कुछ, अ, क्वेश्चन मार्क भी हो सकता है, एक्सक्लेमेशन मार्क भी हो सकता है। रन टाइम एरर क्या होता है, बार बार रन हुए जा रहा है। So what can we learn from this code, बता देता हूँ।
सर हम काउंट यूज़ कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल इफ कोई नंबर है तो काउंट को प्लस वन करो और उसके बाद एक न्यू इफ कंडीशन लगाओ, अगर काउंट वन से बड़ा है तो। बिल्कुल कर सकते हो सबूर, बिल्कुल कर सकते हो। फ्लैग नहीं करना तो काउंटिंग कर लो। हाँ काउंटिंग भी कर सकते हो। सर ये फॉल्स क्यों रिटर्न कर रहा है अपर वाले कोड में if not equal to five? देखो अगर आपकी length not equal to five है ना, that means कि हम लोगों के जितने भी सप्लायर कोड्स होते हैं ना वो फाइव करेक्टर्स के होने चाहिए। यहाँ पे देखो आपके वो फाइव करेक्टर्स इन लेंथ होनी चाहिए, तो इस वजह से हमने कंडीशन बनाई कि अगर वो लेंथ उसकी फाइव नहीं है तो आप फॉल्स रिटर्न कर दोगे, मतलब वो मेरे किसी काम का नहीं है जो अभी आपने सप्लायर कोड डाला है। सिंपल। अच्छा सर इतनी लाइनें दी हैं, दी ही नहीं जिसमें ये पूरा सोल्यूशन है, हम पेपर में क्या करेंगे? बेटा आराम से आ जाएगा, आराम से आ जाएगा, कोई मसले की बात नहीं है। ये फॉर लूप हमारा सिर्फ फर्स्ट सप्लाई कोड को चेक करेगा ना, बिल्कुल सप्लाई कोड को चेक कर रहा है। Sir is it fine if I did call supply exist? बेटा सप्लाई एग्जिस्ट प्रोसीजर नहीं है, अगर प्रोसीजर होता तो आप उसको कॉल करते हो, फंक्शन है, फंक्शन में एक वेरिएबल में रिटर्न करवाते हैं। Sir why did you use for loops? क्योंकि मुझे पता है भाई पांच कैरेक्टर्स हैं, पांच कैरेक्टर्स का मतलब मुझे हर एक एक कैरेक्टर पे जाके एक्सट्रैक्शन करनी है। सही है। Sir do we have to validate the length of sub code as it is? बेटा नहीं करनी है ना साथ, उन्होंने बोला फाइव कैरेक्टर्स होनी चाहिए, तो अगर नहीं है is not five characters तो आपने उसको एरर देना है, मतलब फॉल्स। कर रहा हूँ आयशा, मैं बता रहा हूँ। चलो अब इसका एक आसान तरीका भी था। इसका आसान तरीका क्या है कि rather than checking for both of the scenarios, मतलब मैं उसको चेक कर रहा हूँ किस तरीके से, if character is greater than equal to A and character is less than equal to Z और character is greater than equal to A and character is less than equal to Z। अब हम एक नई चीज सीखने जा रहे हैं यहाँ पे, सही है। क्या चीज नहीं सीखने जा रहे हैं कि अब अगर मेरे पास मुझे दोनों सिनेरियोज को चेक करना होता है ना, अगर एक कैपिटल को भी चेक करना है और लोअर केस को भी चेक करना है, तो बहुत ही सिंपल सिनेरियो है। जो भी आपने करेक्टर एक्सट्रैक्ट किया हो ना उसका आइदर लोअर केस में कर लो या तो अपर केस में कर लो। तो अगर अपर केस में होगा तो उसको लोअर केस में कर लो। वो किस तरीके से करते हैं, हमारे पास दो फंक्शंस मौजूद हैं, we have to lower, ये चीज़ आप इससे सीख सकते हो आज के, आज के इस सवाल से। एक टू लोअर के नाम से हमारे पास फंक्शन मौजूद है जिसमें अगर आप कैपिटल कोई एक डिजिट पास, कैपिटल करेक्टर पास करते हो तो वो उसकी रिटर्न करके दे देता है आपको क्या चीज़, एक स्मॉल वैल्यू, सही है। और अगर आप इसमें कैपिटल सी पास करोगे तो वो स्मॉल वैल्यू दे देगा। इमेजिन करो स्मॉल सी पास करोगे तो वो स्मॉल ही देगा आपको। तो आप टू लोअर को इस्तेमाल कर सकते हो, यही सेम सिनेरियो टू अपर में भी होता है, टू अपर।
अगर इसमें स्मॉल ए पास करोगे तो ये कैपिटल ए दे देगा आपको। तो टू लोअर और टू अपर को आप यहाँ पे सीख सकते हो कि अब ये दो अलग अलग कंडीशंस बनाने के बजाय मैं क्या कर सकता था, मैं इतना सिंपल काम कर सकता था कि यहाँ पे रादर देन डूइंग this और लगाओ एंड लगाओ इन सबको करने के बजाय बहुत ही सिंपल काम हम ये कर सकते थे, लोअर करेक्टर, लोअर लोअर करेक्टर के नाम से बना लेते हैं, जिसमें हम लोगों ने क्या करना होगा, सबको मैं टू लोअर कर देता हूँ। टू लोअर करेक्टर पास करो इसमें और इसके साथ कंपैरिजन बना लो लोअर करेक्टर के साथ। इफ लोअर करेक्टर, अब सिर्फ एक ही चीज़ को चेक करना है आपने, if lower character is greater than equal to A and lower character is less than equal to Z, small z, इस तरीके से भी काम कर सकते थे। Then alpha flag is false. तब रादर देन चेकिंग अलग अलग कैपिटल ए को, अल्फाबेटिकल कैपिटलाइज्ड को और स्मॉलर को, दोनों को चेक अलग अलग करने के बजाय मैंने उसकी डायरेक्ट उसको अपर केस से लोअर केस में कर दिया। जो भी अपर केस वाले अल्फाबेटिकल कैरेक्टर्स होंगे वो लोअर केस में हो जाएंगे, हमने एक ही कंडीशन बना ली। तो ये चीज़ आपकी मार्क्स की अप्रोच थी, यही सेम चीज़, सही है। तो सुकून से इसको देख लो। चलो और बताओ भाई, एनी अदर क्वेश्चन इससे रिलेटेड, इससे रिलेटेड कोई और सवाल? बेटा रन टाइम एरर हमारे पास बहुत सारे होते हैं, डिवीजन बाय जीरो कर रहे हो उससे भी रन टाइम एरर आ जाता है, मतलब आपका कोड नहीं चलेगा आगे, सही है। या तो आपका वाइल लूप चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, वो उसको भी हम रन टाइम एरर करेंगे। द थिंग इज उसमें आपको फॉल्स रिटर्न करना है बेटा, यही मार्क्स का सोल्यूशन है। पहले मुझे बताओ ये सबको समझ आ जाए, मैं चैट ओपन करता हूँ और तीस मैसेजेस, अल्लाह बचाए मुझे भाई, जिंदा रखे। सो ये क्वेश्चन ट्रू रिटर्न करेगी if alpha flag is equal to true और user check is equals to false और यूजर चेक फॉल्स। बेटा ये गलत है आपका विजदान, इसमें हमें एक तरीके से दोनों एंड लगाना है। इसमें आपने एंड क्यों लगाना है, दोनों को ट्रू होना जरूरी है, यूज चेक को फॉल्स होना जरूरी है, अल्फा फ्लैग को ट्रू होना जरूरी है। हमारे सिनेरियो में फॉल्स होना जरूरी है। सही है, यहाँ तक सबको समझ आ गया? चलो मैं तुम लोगों की क्वेरीज क्लियर करता हूँ इससे related. Let me pause the recording.